ये कार्यक्रम ऐतिहासिक इस मायने में होगा कि ये गणतंत्र की धरती रही है। भारत का इतिहास बिहार के क्षेत्र से, बिहार के लोगों से, बिहार के रास्ते से निकला।
जी।
भगवान राम पर डिबेट की ज़रूरत नहीं है और न इसकी प्रामाणिकता की ज़रूरत है।
जी। नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। बिहार शताब्दी वर्ष मना रहा है। मेरे साथ बिहार विधानसभा के अध्यक्ष विजय सिन्हा हैं। इनसे जानेंगे कि जो शताब्दी वर्ष मना रही है बिहार, क्या विशेष होगा इस शताब्दी वर्ष में और कार्यक्रम में क्या कुछ अलग होगा। सर, बिहार शताब्दी वर्ष मना रहा है, शुरुआत हो चुकी है और अभी कार्यक्रम चल रही है, क्या कुछ अलग आप करने वाले हैं सर?
माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा सात फरवरी 2021 को ये प्रारंभ हुआ और ये कार्यक्रम अभी आगे तक चलेगा।
जी। जी।
महामहिम राष्ट्रपति महोदय के द्वारा इस कार्यक्रम को मूर्त रूप दिया जाएगा ढंग से।
जी।
और महामहिम राष्ट्रपति महोदय पिछले बार हम आए थे तो उन्होंने कहा था दुर्गा पूजा के बाद, उसी समय संयोग से महा उपराष्ट्रपति महोदय से भी मिलना था, वो बाहर थे, फिर समय दिए तो आकर के हम लोगों ने आज मिला है।
जी। जी।
उनका भी मार्गदर्शन प्राप्त हुआ है और बिहार के प्रति जो स्नेह है, संसदीय अनुभव का भी हम लोग को मार्गदर्शन मिला है। और ये कार्यक्रम ऐतिहासिक इस मायने में होगा कि ये गणतंत्र की धरती रही है।
जी।
बिहार से 1921 से 2021 तक के सफ़र में बिहार ही सबसे आगे परिवर्तन का केंद्र बिंदु रहा। चाहे वो केंद्र बिंदु आज़ादी की बात हो, चाहे वो जन गणतंत्र को राजतंत्र में बदलने का जो खेल शुरू हुआ उससे भी मुक्त कराने का और जनतंत्र की बात को स्थापित करने का, वो सब बिहार से हुआ।
जी।
राजनीतिक उथल पुथल और विकास की धारा, विकास की सोच बिहार के रास्ते से ही देश तक पहुंचता है। तो इसलिए बहुत ऐतिहासिक ये कार्यक्रम रहेगा और कई अनुभव को अपने नए जनरेशन को भी जानने का मौका मिलेगा।
जी। जी।
पूरे बिहारवासी इससे बहुत प्रफुल्लित और गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं कि ये अवसर हमको मिला है शताब्दी वर्ष मनाने का।
सर, हम और आप इससे इनकार नहीं कर सकते हैं कि बिहार देश भर में बदनाम है, राजनीति में भी बदनाम है कि जाति के नाम पे राजनीति होती है। वहाँ के छात्र जैसे ही बिहार से बाहर निकलते हैं बिहारी शब्द जुड़ जाता है। आप कैसे बदलिएगा, कैसे इन सब चीज़ों से हट के काम कीजिएगा सर?
आपको बता दें
जी।
कि जाति आधारित राजनीति जब तक वोट की राजनीति रहेगी तब तक यह खेल खेलते रहेगा, लेकिन जाति प्रथा से किसी के व्यक्तित्व को दाबा और रोका नहीं जा सकता है।
जी। जी।
हमेशा बिहार अपनी प्रतिभा से अपनी पहचान बनाई है।
जी।
आज देश के प्रथम राष्ट्रपति राजेंद्र बाबू अपनी प्रतिभा से वो स्थान प्राप्त किए। बिहार के कई ऐसे सपूत हैं जो जाति से हटकर अपने कर्म से बिहारी कहलाने में गर्व महसूस किए, और वह बिहारी अपने राज्य के ही अंदर नहीं, देश और दुनिया में अपना कर्म से, अपनी कीर्ति से अपने को गौरवान्वित ही नहीं, देश को गौरवान्वित किया है। इसलिए बिहारी कहलाने में जिन लोगों को शर्म महसूस होता है या जो लोग बिहारी से नफरत करते हैं, वो कहीं न कहीं इस राष्ट्र के हितैषी नहीं है, इस राष्ट्र के साथ उनका स्नेह नहीं है, क्योंकि भारत का इतिहास बिहार के क्षेत्र से, बिहार के लोगों से, बिहार के रास्ते से निकला।
जी। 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 आप एक तरफ कहते हैं बिहार गणतंत्र की जननी है, कुछ लोग ये मानते हैं कि संविधान क्या अधिकार देता है उसे हमेशा याद करते हैं, लेकिन संविधान कुछ कर्तव्यों की भी हमेशा याद दिलाती है, लेकिन उस चीज़ को लोग भूल जाते हैं। सर।
देखिए, संविधान में, भारत का संविधान संजोग से हम मंगाए हैं और रखा हुआ, और आप इसी पर प्रश्न पूछ रहे हैं, तो इसके अंदर आप देखें कि हमारा मौलिक अधिकार के साथ साथ हमारा कर्तव्य का भी बोध कराता है।
जी। जी।
आज इसकी ज़रूरत है, नए जनरेशन दो तिहाई हैं, इनको जानने की, और पुराने लोग भी बहुत सारे जो इस चीज़ को अधिकार से भी जानने के प्रयास किए, कर्तव्य का ज्ञान नहीं हुआ, उनको भी जानने की। हमने तो अपने कार्यक्रम में शताब्दी वर्ष के अंतर्गत ही हर जिले के अंदर युवाओं की भी युवा सांसद के माध्यम से जो डिबेट का विषय रहेगा, हमारा मौलिक अधिकार और कर्तव्य पर डिबेट करेंगे कि राष्ट्र के प्रति हमारी क्या जिम्मेवारी है, समाज के प्रति हमारी क्या जिम्मेवारी है, हमारा राष्ट्रीय एकता, अखंडता, सामाजिक सद्भाव, विकास के प्रति हमारी क्या कर्तव्य बनता है, इस पर तो हम लोग डिबेट कराएंगे, इसकी ज़रूरत है।
जी।
और आज इस पर बुद्धिजीवी की भी भागीदारी हो, हर बुद्धिजीवी माता पिता या सभी लोग अपने बच्चों को समाज और राष्ट्र के प्रति अपनी जिम्मेवारी का बोध कराएं।
जी। चलिए, चलते चलते छोटा सा सवाल है, आप राजनीति के ऊपर तो बात करते नहीं हैं सर, लेकिन अब कुछ लोग राम की फिर से चर्चा कर रहे हैं और कुछ लोग ये कहते हैं कि राम का कोई अस्तित्व नहीं रहा है, कोई ये बता नहीं सकता है कि वो जीवित व्यक्ति थे या नहीं।
देखिए, भगवान राम पर डिबेट की ज़रूरत नहीं है और न इसकी प्रामाणिकता की ज़रूरत है।
जी।
ये आस्था के साथ साथ लोगों के विश्वास, हमारी संस्कृति, सभ्यता और इस राष्ट्र के पहचान है। और इस राष्ट्र के पहचान का प्रमाण है कि आप संविधान के अंदर ही देखें कि ये संविधान के अंदर आप देखें भाग दो में नागरिकता वैदिक काल है।
जी। जी।
आप इसी के अंदर देखें भाग तीन मूल अधिकार में भगवान राम, माँ सीता और भगवान लक्ष्मण का फोटो है।
जी।
तो संविधान ने इसको ग्रहण किया है और हम संवैधानिक पद पर बैठे हर लोग की जिम्मेवारी है कि अपने विरासत पर गर्व महसूस करें और अपनी संवैधानिक जिम्मेवारी का निर्वहन करें, आने वाले पीढ़ी को अवगत कराएं।
जी। जी।
और इसमें डिबेट का कहाँ जगह पड़ता है, इसलिए ये कोई जगह नहीं है। भगवान राम हमारे संविधान के सबसे मूल अधिकार के ऊपर हैं। आप देखिए यहाँ फोटो है, क्या आप इससे इग्नोर इनकार कर सकते हैं? इसलिए ये बहस की ज़रूरत नहीं है, इसकी प्रमाण की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बहुत सारे ज्ञानी लोग हैं, अपने अपने ज्ञान का अलग अलग रूप से बखान करते हैं, लेकिन जो सत्य है उसको स्वीकारना चाहिए और सत्य से मुंह फेरना ये कहीं उचित नहीं है।
जी। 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 नहीं चाहिए। चलिए, शुक्रिया सर, थैंक यू.
ये कार्यक्रम ऐतिहासिक इस मायने में होगा कि ये गणतंत्र की धरती रही है। भारत का इतिहास बिहार के क्षेत्र से, बिहार के लोगों से, बिहार के रास्ते से निकला।
जी।
भगवान राम पर डिबेट की ज़रूरत नहीं है और न इसकी प्रामाणिकता की ज़रूरत है।
जी।